श्री गनेशा इनमा, अत, श्री शिव पुरान, विधेश्वर सहिता, अध्याई पंद्रह, देश, काल, पात्र और दान आदिका विचार, रिशियों ने कहा, समस्त पदार्तों के ग्याताओं में श्रेश्ट सूद जी, अब आप क्रमशह देश, काल आदिका वर्नन करें, जलाश्य का तट उससे भी दस गुने महत्वा का स्थान जानना चाहिए, देवाले से भी दस गुने महत्वा का स्थान जानना चाहिए, देवाले से भी दस गुने महत्वा का स्थान जानना चाहिए, देवाले से भी दस गुने महत्वा का स्थान जानना चाहिए, देवाले के तड़का स्थान इन से भी दसगुना पवित्र माना गया है और परवत के शिखर का प्रदेश समुद्र तच से भी दसगुना पावन है. सबसे अधिक महत्व का वह स्थान जानना चाहिए, जहां मन लग जाए. यहां तक देश का वर्नन हुआ, अब काल का तार्तम्य बताय जाता है, सत्ययुग में यग्यत, दान आधी कर्म पूर्ण फल देने वाले होते हैं, ऐसा जानना चाहिए. त्रेता युग में उसका तीन चौथाई फल मिलता है, द्वापर में सदा आधे ही फल की प्राप्ती कही गई है, कली युग में एक चौथाई ही फल की प्राप्त शुधदिन की अपेक्षा दस गुना फल देने वाला होता हैं, यह जानना चाहिए। उससे भी दस गुना महत्व उस कर्म का हैं, जो विशुब नामक जोतिश के अनुसार वह समय जब की सूर्य विशुब रेखा पर पहुंचता है और दिन तथा रात दोनों बराबर होते है वर्ष में दो बार आता हैं, एक तो सौर चेत्रमास की नवमी तिथी या अंग्रेजी 21 मार्च को और दूसरा सौर आश्विन की नवमी तिथी या अंग्रेजी 22 सितंबर को योग में किया जाता है, दक्षनायन आरंब होने के दिन अर्थात कर्प की संक्रांती में किये हु पुन्यकर्म का फल्चंद्र ग्रहन से भी अधिक और पूर्ण मात्रा में होता है, इस बात को विग्यपुरुष जानते हैं, जग्द्रो रुपी सूर्य का राहु रुपी विश से सयोग होता है, इसलिए सूर्य ग्रहन का समय रोग प्रदान करने वाला है, अता उस विश यानी पुरुष जानते मानते हैं, तपोनिष्ठ योगी और ग्याननिष्ठ यती ये पूजा के पात्र हैं, क्योंकि ये पापों के नाश में कारण होते हैं, जिसने 24 लाग गायत्री का जब कर लिया हो, वह ब्राहमन भी पुजा का उत्तम पात्र है, वह संपूर्ण फलों और भोगों को देने में समर्थ है, जो पतन से त्रान करता अर्थात नरक में गिरने से बचाता है, उसके लिए इसी गुन के कारण शास्त्र में पात्र शब्द का प्रयोग होता है, यह दाता का पातक से त्रान करने के कारण पात्र कहलाता है, गायत्री अपने गायक का पत जो गायत्री का जब करके शुध हो गया हैं, वही शुध ब्राह्मन कहलाता है। इसलिए दान, जब, होम और पूजा सभी कर्मों के लिए वही शुध पात्र है। ऐसा ब्राह्मन ही दान तथा रक्षा करने की पात्रता रखता है। श्री हो या पुरुष जो भी भूखा हो, वही अन्न दान का पात्र है। जिसको जिस वस्तु की इच्छा हो, उसे वह वस्तु बिना मांगे ही दे दी जाए तो दाता को उस दान का पूरा-पूरा फल प्राप्थ होता हैं। ऐसी महर्शियों की मान्यता है। जो सवाल या या प्राचना करने के बाद दिया गया हो, वह दान आधा ही फल देने वाला बताया गया है। अपने सेवक को दिया हुआ दान एक चौथा ही फल देने वाला होता है। उसका दान दाता को पून फल देने वाला बताया गया है। क्षत्रियों का शौर्य से कमाया हुआ, वैश्यों का व्यापार से आया हुआ और शूद्रों का सिवावरिती से प्राप्त किया हुआ धन भी उत्तमद्रव्य कहलाता है। धर्म की इच्छा रखने वाली स्त्रियों को जो धन, पिता एवं पती से मिला हुआ हो, उनके लिए वहुत तंद्रव्य है। गौ आदी बारह वस्तुओं का चैत्र आदी बारह महीनों में क्रमशा दान करना चाहिए। गौ, भूमी, तिल, सुवर्ण, गी, वस्त्र, धान्य, गोर, चांदी, नमक, कोहरा और कन्या यही विबारह वस्तुओं हैं। इनमें गोदान से काईक, वाचिक और मानसिक पापों का निवारन तथा काईक आदी पुन्यकर्मों की पुष्टी होती है। ब्राहमनों, भूमी का दान इहलोक और परलोक में प्रतिष्था आश्रे की प्राप्ती कराने वाला है। विध्य पुरुष कुष्मांट के दान को पुष्ट दायक मानते हैं। कन्या का दान आजीवन भोग देने वाला कहा गया है। ब्राहमनों, वह लोक और परलोक में भी संपूर्ण भोगों की प्राप्ती कराने वाला है। विध्वान पुरुष को चाहिए कि जिन वस्तुओं से श्रवन आदी इंदिरियों की त्रिप्ती होती हैं, उनका सदा दान करें। श्रोत आदी दस इंड्रियों के जो शब्द आदी दस विशय हैं, उनका दान किया जाए तो वे भोगों की प्राप्ति कराते हैं तथा दिशा आदी इंड्रिय देवताओं को संतुष्ट करते हैं वेद और शास्त्र को गुरु मुख से ग्रहन करके गुरु के उब्देश से अथ्वा स्वयम ही बोध प्राप्त करने के पश्चात जो बुद्धी का यह निश्चे होता है कि कर्मों का फल अवश्य मिलता है, इसी को उच्चकोटी की आस्तिक्ता कहते हैं भाई बंधु अथ्वा राजा के भैसे जो आस्तिक्ता बुद्धी या श्रद्धा होती है, वह कनिश्च श्रेनी की आस्तिक्ता है जो सर्वता दारिद्र है, इसलिए जिसके पास सभी वस्तुओं का अभाव है, वह वानी अथ्वा कर्म शरीर द्वारा यजन करे मंत्र, स्तोत्र और जपादी को वानी द्वारा किया गया यजन समझना चाहिए तथा तीर्थ्यात्रा और व्रत आदी को विद्वान पुरुष शारीरिक यजन मानते हैं जिस किसी भी उपाय से थोड़ा या बहुत, देवतारपन बुद्धी से जो कुछ भी दिया अत्वा किया जाए, वह दान या सतकर्म भोगों की प्राप्ती कराने में समर्थ होता है तपस्या और दान ये दो कर्म मनुश्य को सदा करने चाहिए तथा ऐसे ग्रह का दान करना चाहिए, जो अपने वर्ण चमक दमक्या सफाई और गुंट सुक सुविधात से सुशोबित हो बुद्धिमान पुरुष देवताओं की त्रिप्ती के लिए जो कुछ देते हैं, वहतिशे मात्रा में और सुक प्रकार के भोग प्रदान करने वाला होता है उस दान से विद्वान पुरुष इहलोक और परलोक में उत्तम जन्म और सदा सुलब होने वाला भोग पाता है इश्वरार्पन बुद्धि से यग्यदान आदी कर्म करके मनुश्य मोक्ष फल का भागी होता है इती श्वी शिव पुरान के विद्वेश्वर संहिता अध्याय पंद्रा कथा समाप्त हरे राम हरे राम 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 हरे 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 कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे ओम नम शिवाए ओम नमा शिवाए